नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है DevendraSirOfficial में। हम हमेशा की तरह, हर रोज की तरह सबसे पहले 12 बजे सिर्फ 10 मिनट में लिए 10 मिनट में आपके लिए लेकर आ रहे हैं बेस्ट currentaffairs, जिनकी आपके प्रश्न पत्र में आने की संभावना सर्वाधिक रहती है। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। चलिए हम चलते हैं अपने पहले प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है आज का हमारे पास कि अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय का प्रमुख कार्यक्रम हुनर हाट सितंबर 2020 में किस थीम के साथ आयोजित किया जाएगा? तो यह हुनर हाट 2020 का कार्यक्रम ग्लोबल से सॉरी लोकल से ग्लोबल थीम पर आयोजित किया जाएगा। आपको याद होगा कुछ दिन पहले ही इस लोकल की थीम को ही मिलाकर आत्मनिर्भर भारत अभियान की शुरुआत की गई है कि इस, इस कोरोना की वजह से, इस आर्थिक मंदी की वजह से जो सारी की सारी सीमाएं सील कर दी गई हैं, उसमें लोकल प्रोडक्ट को बढ़ावा दिया जाए। आपको उत्तर प्रदेश का एक कार्यक्रम भी याद होगा, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कार्यक्रम। यह, यह जो प्रोग्राम था वो भी महत्वपूर्ण था। यह 20 लाख करोड़ का आत्मनिर्भर पैकेज वो भी महत्वपूर्ण था। इसीलिए यह हुनर हाट प्रोग्राम की थीम भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, लोकल से ग्लोबल। ठीक है, अब यहाँ पर एक नया पवेलियन भी बनाया गया है जिसका नाम है जान भी और जहान भी, जहां पर लोगों को पैनिक नहीं प्रिकॉशन की थीम पर जागरूकता पैदा करने की जानकारी दी जा रही है। अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं भारत देश में मुख्तार अब्बास नकवी और अल्पसंख्यक मामलों के राज्य मंत्री हैं किरण रिजिजू। अगला हमारा प्रश्न है कि सेना कमांडरों का सम्मेलन कहां पर आयोजित हो रहा है? तो सेना कमांडरों का सम्मेलन नई दिल्ली में आयोजित हो रहा है। आपको पता है यह दो चरणों में आयोजित किया जाता है। इसका यह पहला पहला चरण है जो कि अप्रैल में आयोजित किया जाना था, लेकिन लॉकडाउन की वजह से इसे 27 से लेकर 29 मई 2020 के बीच आयोजित किया जा रहा है। यह शीर्ष स्तर पर आयोजित होने वाला एक डिफेंस से संबंधित कार्यक्रम है। इसका अगला चरण जून 2020 के लास्ट वीक में आयोजित किया जाएगा। सेना कमांडर्स, जो हमारे चार सेना कमांडर्स हैं उनको आप देख सकते हैं। जनरल मुकुंद, मनोज मुकुंद नरवाने थल सेना प्रमुख, एडमिरल करणवीर सिंह नौसेना प्रमुख, भारत देश के पहले पहले chief of defence staff general Bipin Rawat और air chief marshal R K S Bhadauria. चारों को आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास चुंबा सुरंग, ठीक है भैया, चंबा सुरंग। चंबा सुरंग जिसकी लंबाई लगभग 440 मीटर है, जो चारधाम कनेक्टिविटी परियोजना के तहत बनाए जा रहे मार्ग के एक हिस्से के रूप में है। इस सुरंग का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो इस सुरंग का उद्घाटन, इस चंबा सुरंग का उद्घाटन भारतीय, भारत सरकार के केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी के द्वारा किया गया है। और यह जो सुरंग है चंबा सुरंग, इसको, इसको बनाया है या इसको विकसित किया गया है B R O, border road organisation, सीमा सड़क संगठन के द्वारा।
अब है क्या भाई? है यह चार धाम परियोजना 889 किलोमीटर लंबे राजमार्ग निर्माण के लिए 12,000 करोड़ रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है। चार धाम राजमार्ग, इसका नंबर याद रखिएगा, आपसे पूछे जाने की संभावना बनती है एन एच नाइन्टी फोर। अब देखिए यहाँ से महत्वपूर्ण क्या-क्या बनता है। सबसे पहला महत्वपूर्ण बात तो यह है कि भाई चार धाम है कौन-कौन से। आप याद रखिएगा चार धाम ये वो वाले चार धाम नहीं है जिनकी आप बात कर रहे हैं, इन्हें छोटा चार धाम भी कहा जाता है। इट मीन्स उत्तराखंड राज्य के अंतर्गत जो चार सबसे पवित्र स्थल हैं उन्हें ही छोटे चार धाम की संज्ञा दी गई है। और यह जो राष्ट्रीय राजमार्ग बनाया जा रहा है जिसका नाम एन एच नाइन्टी फोर है, जिसे चार धाम राजमार्ग का नाम भी दिया गया है, इसका उद्देश्य यह है कि ऋषिकेश को ये लोग इन लोकल उत्तराखंड के चार धामों से जोड़ना। इट मीन्स ऋषिकेश को यमुनोत्री से, ऋषिकेश को गंगोत्री से, ऋषिकेश को केदारनाथ से और ऋषिकेश को बद्रीनाथ से, इन्हें ही छोटे चार धाम कहे जाते हैं। और इन चारों छोटे चार धाम में से जो एक धाम है बद्रीनाथ, वह भारत के जो हिंदू धर्म के पवित्र चार धाम है उससे भी संबंधित ये है स्थल है। तो आप उत्तराखंड के चारों धामों को देख सकते हैं। इसके अलावा जो मेन चार धाम है आपके भारत देश के, वो भी आपके स्क्रीन पर दिख रहे हैं, बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। एक है उत्तराखंड के चार धाम, जिसे छोटा चार धाम भी कहते हैं, जिसके लिए यह सुरंग बनी है, चंबा सुरंग एन एच नाइन्टी फोर। और एक है भारत के चारों धाम, जो भारत के चारों कोनों पर चार बने हुए हैं। दोनों से पूछे जाने की आपके प्रश्न की संभावना बनती है, तो याद रखिएगा चंबा सुरंग। अगला प्रश्न है हमारे पास कि नासा के द्वारा वर्ष 2025 में लॉन्च किए जाने वाले अपने अगली पीढ़ी के स्पेस टेलीस्कोप का नाम किसके नाम पर रखा गया है? ठीक है, तो बहुत फेमस एक साइंटिस्ट थी नासा की, जिनका नाम था नैन्सी ग्रेस रोमन। आप, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, नैन्सी ग्रेस रोमन। आप उनकी फोटो तस्वीर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। देखिएगा इनका, इन, इन्हीं के, इन्हीं के नाम से इस टेलीस्कोप का नाम रखा जा रहा है, जिसका नाम है Nancy Grace Roman space telescope. इसका जो ऑफिशियल नाम था वो था वाइड, वो था wide field infrared survey telescope. आपको कुछ दिन पहले याद होगा मैंने आपको बताया था हब्बल टेलीस्कोप के 20 वर्ष हो गए थे। इस उपलक्ष्य पर भी क्या किया गया था, हब्बल टेलीस्कोप। हब्बल टेलीस्कोप के बारे में मैं आपको हमेशा बताता रहता हूं कि अगर धरती के बाहर के बारे में, ब्रह्मांड के बारे में अगर किसी का 90% से भी ज़्यादा अकेले में योगदान है तो वो सिर्फ और सिर्फ हब्बल टेलीस्कोप का है। यह जो नैन्सी ग्रे टेलीस्कोप हमारा अगला होगा, यह हब्बल टेलीस्कोप का ही स्थान लेगा, क्योंकि अब उसकी उम्र खत्म हो चुकी है हब्बल टेलीस्कोप की। चलिए नैन्सी ग्रे पर पहुंचते हैं। नैन्सी ग्रे नासा की पहली मुख्य खगोल वैज्ञानिक थी और व्यापक ब्रह्मांड पर केंद्रित अंतरिक्ष दूरबीनों का मार्ग इन्होंने प्रशस्त किया था, जिसकी वजह से आज हम धरती के बाहर बहुत सी ब्रह्मांड के बारे में जानकारियां एकत्रित करते हैं। कहीं ना कहीं उन्हीं के योगदान के लिए इस, इस टेलीस्कोप का नाम, अब क्योंकि टेलीस्कोप का नाम रख दिया जाएगा तो इतिहास में अमर हो जाएंगी नैन्सी ग्रे और टेलीस्कोप भी। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। नासा के बारे में आप जानते हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास कि कैचअप, कैचअप नामक एक नया कॉलिंग एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च किया गया? ये आपसे पूछा ही जाएगा क्योंकि फेसबुक बहुत बड़ी कंपनी है, फेसबुक ही, ही क्या है, ओनर है व्हाट्सएप की, और इसीलिए कैचअप कॉलिंग एप्लीकेशन भी बनना चाहिए। तो कैचअप नामक एक नया calling application, video calling application है, ये फेसबुक के द्वारा लॉन्च किया गया है। फेसबुक का के जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं या जो फाउंडर हैं जिन्होंने इसको बनाया था वो है मार्क जकरबर्ग, और इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। आप देख सकते हैं कैचअप का लोगो। देखिए कोई भी नई चीज़ आती है तो उसका लोगो को जानने की कोशिश किया करिए, क्योंकि उसका लोगो बहुत कुछ आपसे कह जाता है। इसीलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि लोगों के द्वारा आपको किसी भी चीज़ के लोगों के द्वारा आप समझने की कोशिश करें, याद करने की कोशिश करें, ताकि वो लाइफ टाइम आपका अपना हो जाए। चलिए हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारे पास कि N Y I P L A investors of the year award 2020 के लिए किसे चुना गया है? तो एक भारतीय अमेरिकी आईबीएम वैज्ञानिक है राजीव जोशी, इन्हें यह investors of the year award 2020 दिया जा रहा है। किसके द्वारा दिया जाता है? यह दिया जाता है New York intellectual property law association के द्वारा। ठीक है भाई, अभी हाल फिलहाल में Rajiv Joshi IBM Thomson Watson research centre में कार्यरत हैं। यह पुरस्कार हर साल दिया जाता है और विजेता के रूप में 5000 अमेरिकी डॉलर की राशि भी प्रदान की जाने वाली है राजीव जोशी को। आप स्क्रीन में देख सकते हैं अवार्ड लेते हुए राजीव जोशी। अगला प्रश्न है हमारे पास कि ऊर्जा वित्त निगम पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन ने मध्य प्रदेश राज्य में क्रियान्वित की जाने वाली विभिन्न बिजली परियोजनाओं के लिए किस कंपनी के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के द्वारा Narmada basin project company limited, जो मध्य प्रदेश सरकार की एक संपूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है, इसके साथ समझौता किया गया है। बाईस हजार करोड़ रुपए ये कंपनी क्या करेगी, धन मुहैया कराएगी। तो पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक हैं राजीव शर्मा और Narmada basin project company limited के प्रबंध निदेशक हैं आईसीपी केसरी। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो है शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं लालजी टंडन। मध्य प्रदेश, हृदय प्रदेश भारत देश का। अगला प्रश्न है हमारे पास कि राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय national gallery of modern art ने किस प्रसिद्ध मूर्तिकार और चित्रकार की 115वीं जयंती के उपलक्ष्य में ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजन किया है? तो राम किंकर बैज बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है ये भाई। राम किंकर बैज बहुत प्रसिद्ध चित्रकार हैं, मूर्तिकार हैं भारत देश के।
इसका, इस national gallery of modern art का शीर्षक रखा गया था Ram Kinkar Baij, journey through silent transforming and expression. पांच अलग अलग विषयों पर यह आयोजित की गई थी, पोर्ट्रेट, लाइफ स्टडी और abstract and structural composition, nature study and landscape और स्केप्चर। तो आप ये पांचों चीजें आप देख सकते हैं। राम किंकर बैज की 639 कलाकृतियों को यहाँ पर दिखाया गया था। आधुनिक भारत के सबसे लोकप्रिय कलाकारों में से एक हैं। पश्चिम बंगाल में इनका जन्म हुआ था। 1970 में पद्म भूषण से यह नवाजे जा चुके हैं। अगला प्रश्न है हमारे पास, UN military gender advocate of the year से किसे नवाजा गया है? तो ये भारतीय महिला है मेजर सुमन गवानी, इन्हें यह पुरस्कार दिया गया है। महत्वपूर्ण यह है, यह पुरस्कार जीतने वाली वह पहली भारतीय महिला शांति दूत हैं। इनके साथ ही साथ एक ब्राजील के कमांडर हैं, कमांडर कार्ला अरूजो, इन्हें भी यह पुरस्कार दिया गया है। 29 मई को यह पुरस्कार दिया जाएगा। आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन में। अगला प्रश्न है हमारे पास कि नाइजर गणराज्य में भारत के अगले राजदूत कौन बनाए गए हैं? तो प्रेम के नायर को राजेश अग्रवाल के स्थान पर नया राजदूत बनाया गया। नाइजर की राजधानी है नियामी और यहाँ के राष्ट्रपति है महामदो इस्सेफो। अगला प्रश्न है हमारे पास कि श्यामला जी भावे का निधन हो गया है, वे किससे संबंधित है? तो शास्त्रीय संगीत से संबंधित हैं यह व्यक्तित्व। आप फोटो सामने देख सकते।